Hello friends, welcome to our channel. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारी NTA UGC NET paper 1 2020 से रिलेटेड जो Mock TEST SERIES है उसके Mock TEST 59 के बारे में। इस वीडियो में हम कवर करेंगे 10 MCQs और हर बार की तरह सेम प्रोसेस है। आपके पास हर एक क्वेश्चन का आंसर करने के लिए 10 सेकंड का टाइम होगा, जहां पर ऑप्शंस आपको खुद रीड करने हैं या फिर आप हमें इसी वीडियो के एंड में कमेंट करके बता सकते हैं कि आपने 10 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस को करेक्ट मार्क किया। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, India has the dash largest onshore wind farms in the world, यानी कि भारत का दुनिया का कौन सा सबसे बड़ा तटवर्ती पवन फार्म है। फ्रेंड्स, ऑप्शंस आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और इसी वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें 10 सेकंड के अंदर करेक्ट आंसर बता सकते हैं। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी फोर्थ, यानी कि India has the fourth largest onshore wind farms in the world, यानी कि भारत का दुनिया का चौथा सबसे बड़ा तटवर्ती पवन फार्म है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, which is the largest wind farm in India, यानी कि भारत में सबसे बड़ा पवन खेत कौन सा है। इंडिया का लार्जेस्ट विंड फार्म है option A muppandal wind farm. Muppandal wind farm India का largest operational onshore wind farm है। और ऑनशोर विंड पावर ये किसे रेफर करता है? उन टरबाइंस को रेफर करता है जो कहाँ पर लोकेटेड होते हैं, ये लैंड पर लोकेटेड होते हैं, यानी कि भूमि पर स्थित होते हैं, और जिनका यूज़ किया जाता है किसके लिए? इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने के लिए, यानी कि बिजली को उत्पन्न करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। और बिजली उत्पन्न करने के लिए किसका यूज़ किया जाता है? पवन का उपयोग किया जाता है। और ये प्रोजेक्ट कहाँ पर लोकेटेड है? तमिलनाडु की डिस्ट्रिक्ट है कन्याकुमारी, वहाँ पर ये लोकेटेड है। और ये प्रोजेक्ट विकसित किया गया था, डेवलप्ड किया गया था तमिलनाडु एनर्जी डेवलपमेंट एजेंसी द्वारा। और इसकी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी क्या है? 1500 मेगावाट, जो इसे दुनिया के largest operational onshore wind farms में से एक बनाती है। यहाँ पे फ्रेंड्स आपका एक और क्वेश्चन क्लियर हो जाता है कि जो भारत का muppandal wind farm है, जो लार्जेस्ट विंड फार्म है इंडिया का, उसकी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी क्या है? उसकी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है, स्थापित क्षमता है 1500 मेगावाट। और सेकंड प्लेस पे कौन सा इंडिया का लार्जेस्ट विंड फार्म है? वो है जैसलमेर विंड पार्क, जो कहाँ पर है? राजस्थान की सिटी है जैसलमेर, वहाँ पर है। और इसकी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी क्या है? 1064 मेगावाट। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, when did wind energy development start in India, यानी कि भारत में पवन ऊर्जा का विकास कब शुरू हुआ?
भारत में पवन ऊर्जा का विकास शुरू हुआ ऑप्शन सी दिसंबर 1952 को। क्वेश्चन नंबर फोर है, in 2015 the dash set the target for wind power generation capacity by the year 2022 at 60,000 megawatt, यानी कि 2015 में डैश ने वर्ष 2022 तक 60,000 मेगावाट पर पवन ऊर्जा उत्पादन क्षमता के लिए लक्ष्य निर्धारित किया। ये लक्ष्य निर्धारित किया गया ऑप्शन सी mnre द्वारा, यानी कि ministry of new and renewable energy द्वारा, अगर हिंदी में कहें तो नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा ये टारगेट सेट किया गया था। और ये टारगेट कब सेट किया गया था? 2015 में। और कौन सा टारगेट था? विंड पावर जनरेशन कैपेसिटी का, कि 2022 तक 60,000 मेगावाट पवन ऊर्जा उत्पादन क्षमता के लिए लक्ष्य निर्धारित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fifth, the ministry of new and renewable energy is currently headed by dash, यानी कि नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय वर्तमान में डैश के नेतृत्व में है। ये किसके नेतृत्व में है? Option C Rajkumar Singh, in short R K Singh के ये नेतृत्व में है ministry of new and renewable energy. और इसके करंट सेक्रेटरी यानी कि मंत्रालय के वर्तमान सचिव कौन हैं? आनंद कुमार इसके करंट सेक्रेटरी हैं। और ministry of new and renewable energy in short mnre, ये क्या है? मिनिस्ट्री है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, यानी कि मंत्रालय है भारत सरकार का, जो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, किसके लिए जिम्मेदार है? रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए, यानी कि अनुसंधान और विकास के लिए, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी प्रोटेक्शन यानी कि बौद्धिक संपदा संरक्षण के लिए, इंटरनेशनल कॉरपोरेशन यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सहयोग, प्रमोशन और कोऑर्डिनेशन यानी कि पदोन्नति और समन्वय के लिए, किसके? रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज के लिए। और उन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज में क्या शामिल है? विंड पावर शामिल है, स्मॉल हाइड्रो पावर शामिल है, बायोगैस और सोलर पावर इसमें शामिल है। और अगर हम इसके व्यापक उद्देश्य की बात करें यानी कि ब्रॉड एम की बात करें इस मिनिस्ट्री के, कौन सी ministry? Ministry of new and renewable energy in short mnre, इसका व्यापक उद्देश्य है डेवलप एंड डिप्लॉय करना, यानी कि विकास और तैनाती करना, ताकि भारत की जो ऊर्जा की आवश्यकताएं हैं, रिक्वायरमेंट्स हैं एनर्जी की, उनको पूरा किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, where is the headquarters of the ministry of new and renewable energy, यानी कि नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय का मुख्यालय कहाँ पर है?
इसका हेडक्वार्टर है ऑप्शन डी न्यू दिल्ली में। न्यू दिल्ली में कहाँ पर है? लोधी रोड है, वहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है। किसका? Ministry of new and renewable energy का। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, the ministry of new and renewable energy was established as the Ministry of Non-Convention Energy Sources in dash. It adopted its current name in October 2006। यानी कि डैश में नई और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय को गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोतों के मंत्रालय के रूप में स्थापित किया गया था। इसने अक्टूबर 2006 में अपना वर्तमान नाम अपनाया। Ministry of new and renewable energy इसे इस्टेब्लिश कब किया गया था? ऑप्शन बी 1992 में, लेकिन उस टाइम इसे ministry of non convention energy sources यानी कि गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोतों के मंत्रालय के रूप में इसे स्थापित किया गया था। और ministry of new and renewable energy इस मिनिस्ट्री ने ये नाम कब अपनाया? ये नाम अपनाया गया अक्टूबर 2006 में, जो इसका करंट नेम भी है। अगर हम कुछ इनिशिएटिव्स की बात करें ministry of new and renewable energy के, तो वो इनिशिएटिव हैं, वो पहल हैं, जैसे कि Jawaharlal Nehru national solar mission in short J N N S M. National solar mission ये कब लॉन्च किया गया था? 11 जनवरी 2010 को। किसके द्वारा? प्राइम मिनिस्टर द्वारा। मनमोहन सिंह जी उस टाइम प्राइम मिनिस्टर थे। और यहाँ पर आपका ये क्वेश्चन भी क्लियर हो जाता है कि नेशनल सोलर मिशन ये कब लॉन्च हुआ था? 11 जनवरी 2010 को। किसके द्वारा? प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह जी द्वारा ये लॉन्च किया गया था। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट इनिशिएटिव की बात करें ministry of new and renewable energy के, तो वो है national biogas and manure management programme in short N B M M P, यानी कि राष्ट्रीय बायोगैस और खाद प्रबंधन कार्यक्रम। नेक्स्ट इनिशिएटिव है solar lantern programme L A L A, यानी कि सौर लालटेन कार्यक्रम। नेक्स्ट पहला जो इसके अंडर है solar thermal energy demonstration programme, यानी कि सौर तापीय ऊर्जा प्रदर्शन कार्यक्रम। नेक्स्ट है रिमोट विलेज लाइटनिंग प्रोग्राम। उसके बाद national biomass cook stoves initiative in short N B C I, और नेक्स्ट पहल है national offshore wind energy authority यानी कि राष्ट्रीय अपतटीय पवन ऊर्जा प्राधिकरण। ऑफशोर यानी कि खुले समुद्र में। और इसके अलावा अगर हम कुछ न्यू इनिशिएटिव्स की बात करें यानी कि नई पहल की बात करें जो कि किसके अंडर है, ministry of new and renewable energy के अंडर, तो वो हैं जैसे कि ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर यानी कि हरित ऊर्जा गलियारा, रिन्यूएबल परचेस ऑब्लिगेशंस यानी कि नवीकरणीय खरीद के दायित्व, नेक्स्ट है नेट मीटरिंग पॉलिसी, देन उसके बाद repowering of wind power projects यानी कि पावर ऊर्जा परियोजनाओं की मरम्मत, नेक्स्ट है इंटरनेशनल सोलर अलायंस यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, और लास्ट में है सूर्य मित्र स्कीम या फिर सूर्य मित्र योजना। ये सब न्यू इनिशिएटिव्स हैं किसके अंडर, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के अंडर। और फ्रेंड्स आपको ये सभी इनिशिएटिव्स याद रखने हैं क्योंकि अक्सर एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं कि किस मिनिस्ट्री के अंडर कौन से इनिशिएटिव्स हैं या कौन सी पहल है। तो आप इन सब इनिशिएटिव्स को अपने नोट्स में लिख सकते हैं। और ये इनिशिएटिव्स किसके अंडर है, ministry of new and renewable energy के अंडर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, dash an autonomous institution of ministry of new and renewable energy in short MNRE is the apex national research and development institutions in the field solar energy यानी कि डैश नवीन और नवीकरणीय मंत्रालय ऊर्जा की एक स्वायत्त संस्था सौर ऊर्जा के क्षेत्र में सर्वोच्च राष्ट्रीय अनुसंधान एवं विकास संस्थान है। वो है option D national institute of solar energy in short N I S E, अगर हिंदी में कहें तो राष्ट्रीय सौर ऊर्जा संस्थान। ये कहाँ पर लोकेटेड है? ये हरियाणा की सिटी है गुरुग्राम, वहाँ पर लोकेटेड है, वहाँ पर स्थित है। National institute of solar energy ये एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन है किसका, ministry of new and renewable energy का। और ये क्या है, एपेक्स यानी कि सर्वोच्च राष्ट्रीय अनुसंधान एवं विकास संस्थान है। किसके फील्ड में, सौर ऊर्जा के फील्ड में। अब जैसे फ्रेंड्स कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि सौर ऊर्जा के फील्ड में एपेक्स यानी कि सर्वोच्च इंस्टीट्यूशन कौन सा है, तो वो इंस्टीट्यूशन कौन सा है, national institute of solar energy. Next question है question number nine, in which year is the national institute of wind energy in short N I W E established यानी कि राष्ट्रीय पवन ऊर्जा संस्थान की स्थापना किस वर्ष में की गई है?
इसकी स्थापना की गई है ऑप्शन सी 1998 में। किसकी स्थापना की गई? National institute of wind energy की। और इसे कहाँ पर इस्टेब्लिश्ड किया गया था, यानी कि स्थापित किया गया था? इसे चेन्नई में स्थापित किया गया था 1998 में। और ये क्या है? एक autonomous research and development institution है। किसका? Ministry of new and renewable energy का, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। और ये कहाँ पर लोकेटेड है? तमिलनाडु की सिटी है चेन्नई, वहाँ पर ये लोकेटेड है। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है question number 10, dash is a non banking financial institution under the administrative control of this ministry for providing term loans for renewable energy and energy efficiency projects. यानी कि डैश नवीकरणीय ऊर्जा और ऊर्जा दक्षता परियोजनाओं के लिए ऋण प्रदान करने के लिए इस मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण में एक गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान है। वो इंस्टीट्यूशन है option B I R E D A, जिसका फुल फॉर्म है Indian renewable energy development agency. अगर हिंदी में कहें तो भारतीय अक्षय ऊर्जा विकास संस्था। ये क्या है? नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, यानी कि एक गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान है जो क्या करती है? ऋण प्रदान करती है, लोन प्रदान करती है। किसके लिए? रिन्यूएबल एनर्जी और एनर्जी एफिशिएंसी प्रोजेक्ट्स के लिए, यानी कि नवीकरणीय ऊर्जा और ऊर्जा दक्षता परियोजनाओं के लिए ऋण प्रदान करता है। कौन? I R E D A. तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। आप हमें इसी वीडियो के नीचे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपने टोटल क्वेश्चंस यानी कि 10 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस को करेक्ट मार्क किया। नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी चैनल पर मिल जाएगी। So thank you friends for watching this video.